मैं डॉक्टर स्वाति मिश्रा अपने चैनल swats Passion पे आज आप लोगों का welcome कर रही हूँ। बहुत बहुत दिन हो जा रहे हैं, बहुत बहुत मैं क्षमा चाहती हूँ। बहुत सारी और जिम्मेदारियां हैं जिनका निर्वहन करने में ये पक्ष थोड़ा छूट जाता है, बट कंटेंट भी तैयार करने में बहुत समय लग जाता है। और मैंने पहले ही प्रॉमिस किया था कि बहुत रेगुलर वीडियोस तो नहीं आ पाएंगे, पर जब भी आएंगे आपको मैं कंटेंट बहुत अच्छा दूंगी। कंटेंट बनाने में ना बहुत समय लग जाता है और मैं कोशिश कर रही हूँ कि एक डिक्शनरी, सोशियोलॉजी का जो डिक्शनरी है ना, उसको मैं एक हर रोज एक एक टर्म उठाऊं और उस पे आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करते चलूं, क्योंकि कभी-कभी अलग-अलग कंपटीशन में डिक्शनरी से एक एक कंसेप्ट आ जाते हैं और सोशियोलॉजी के कंसेप्ट वन बाय वन हमारे पूरे भी हो जाएंगे। तो उस पे मैं जल्दी ही वीडियो अपलोड करूंगी। तो इस तरह से हमारे मैक्सिमम वीडियोस भी आते जाएंगे और आप सोशियोलॉजी से वीकली बहुत ज़्यादा इंटरेक्शन भी आपका होता चलेगा आपके रेगुलर स्टडीज़ के अलावा जाके मेरे चैनल के थ्रू। तो कोशिश है कि उस काम को मैं जल्दी से जल्दी शुरू करूं। और प्लीज़ अगर ये कॉन्सेप्ट आपको अच्छा लगे तो ज़रूर यस बोलिएगा कमेंट में। चलिए आज शुरू करते हैं। आज जो हमारा टॉपिक है वो Environmental sociology से रिलेटेड है, Desertification. क्योंकि अब बहुत ज़्यादा मतलब हमारे यहाँ जो हमारी यूनिवर्सिटी है Banaras Hindu University, वहाँ पर अब एमए की क्लासेस, एमए प्रीवियस ईयर की क्लासेस शुरू होने जा रही हैं। और एमए प्रीवियस में इन sociology of environment का एक पेपर है जिसमें ऐसे ऐसे टॉपिक्स हैं जो सच में वाकई जल्दी कहीं नहीं मिलते हैं। तो मेरे स्टूडेंट्स का डिमांड भी रहता है कि मैडम आप इस पर भी वीडियोस बनाइए। तो मैं, और हम में से कई लोगों का रुझान भी होता है और इवन यूपीएससी में भी Desertification पे है सिलेबस में, तो इन सारे एस्पेक्ट्स को ये कवर कर रहा है। और बहुत बड़ी प्रॉब्लम तो है ही है, Desertification एक ऐसी प्रॉब्लम है जिससे विश्व के संपूर्ण देश गुजर रहे हैं। और जब हमारे यहाँ <clears throat> भूमि जो है वो उपजाऊ नहीं रह जाएगी तो ये तो सबसे बड़ा चैलेंज है ना हमारे लिए, हमारे सर्वाइव, सर्वाइवल के लिए। तो Desertification मतलब क्या होता है? मरुस्थलीयकरण, ठीक है। मरुस्थलीयकरण मतलब कि जो हमारी उपजाऊ भूमि है वो धीरे धीरे अनउपजाऊ भूमि में कन्वर्ट होते जाना, उसको मरु मरुस्थलीयकरण कहते हैं। मरुस्थली मतलब कि मरुस्थल में बनना, डेजर्ट होते जाना, और प्रोसेस, करण क्या है? प्रोसेस। तो जो आ, मतलब डेजर्ट का बनते चले जाना, सोचिए कितना डेंजरस है ना। तो ये मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया कहलाती है। ये वीडियोस मैं दो वॉल्यूम में दूंगी, मेरा दोनों पार्ट रेडी है, एक आज अपलोड है, एक कल और परसों में अपलोड हो जाएगा, परसों तक अपलोड हो जाएगा। तो दो वॉल्यूम में ये वीडियो पूरा रहेगा, ये टॉपिक आपको मिलेगा Desertification का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
मरुस्थलीकरण एक महत्वपूर्ण वैश्विक समस्या, जैसे मैंने बोला कि it is a global issue, ठीक है, वैश्विक समस्या है जिसका सीधा प्रभाव समाज के जीवन, वहां के पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी तंत्र मतलब इकोलॉजी, ठीक है, इकोसिस्टम जिसको हम कहते हैं, इकोलॉजी नहीं इकोसिस्टम, और सामाजिक आर्थिक व्यवस्था पर पड़ता है। मतलब अगर मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया जिस भी देश में बढ़ती जा रही है उसका सीधा सीधा इम्पैक्ट पड़ता है हमारे लाइफ पे, हमारे इकोनॉमिक स्टेटस पे, हमारे सोशल लाइफ पे, हमारे इकोसिस्टम पे, ठीक है, इन सब पे सीधा असर पड़ता है। यह मुख्यतः शुष्क या मरुस्थलीय क्षेत्रों में घटित होने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। ये कैसा है प्रोसेस? ये अधिकतर शुष्क या मरुस्थलीय क्षेत्रों में होने वाली प्रक्रिया है। मरुस्थलीकरण जमीन के खराब होकर अनुपजाऊ हो जाने की ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें जलवायु परिवर्तन और मानवीय गतिविधियां समेत अन्य कई कारण शामिल होते हैं। आगे मैं कारण पे बाद में चर्चा करूंगी, पर मैंने यहाँ पर लिखा है कि Desertification एक ऐसा प्रोसेस है जिसके लिए ह्यूमन भी रिस्पॉन्सिबल है और क्लाइमेट भी रिस्पॉन्सिबल है। मतलब नेचुरल कॉजेस की वजह से तो Desertification होता है, पर उसका परसेंटेज बहुत छोटा होता है। असली कौन है? हम। असली जिम्मेदार कौन है? हम। अगर ह्यूमन एक्टिविटीज पे कंट्रोल लगती ना तो Desertification या जितने भी इन्वायरमेंटल इश्यूज हैं, इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स हैं, वो हमारे सामने कतई नहीं आते। पर आप देख लीजिए वाटर डिप्लीशन जो है या अंडरग्राउंड वाटर लेवल का कम होना, सॉइल इरोजन होना, डिफॉरेस्टेशन होना, <clears throat> Desertification होना, ये सारे process it is only because of human factors, ठीक है, ये मानवीय कारकों के परिणाम है। हम जो सो कॉल्ड डेवलप्ड होने के uh, में बहुत तेजी से आगे भाग रहे हैं और इवन डेवलपमेंट भी हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट नहीं है, ये कंसेप्ट हम बहुत बाद में लाए हैं, इसकी वजह से जो uh, ये सारे इन्वायरमेंटल इश्यूज हमें देखने को मिल रहे हैं। मरुस्थलीकरण के चलते जमीनें शुष्क, अर्ध शुष्क और निर्जल अर्ध नम इलाकों में परिवर्तित होकर रेगिस्तान में बदल जाती हैं। देखिए ऐसे तो सीधे होता नहीं होगा कि बहुत जो फर्टाइल लैंड्स है वो सीधे डिजर्ट में कन्वर्ट हो जाए, ऐसा तो होता नहीं है। इट इज अ प्रोसेस ना, ये प्रक्रिया है जो धीरे धीरे आगे बढ़ती है। हमें पता भी नहीं चलता है कि कोई फर्टाइल लैंड किस तरह से Desertification के प्रोसेस से गुजर रही है और आने वाले 10, 20, 50 सालों में वो रेगिस्तान में कन्वर्ट हो जाएगी। Even I we don't know, हम नहीं जानते हैं, बट ये प्रोसेस होता रहता है। क्या होता है कि पहले जो भूमि होती है वो निर्जल अर्ध अर्धनम होती है, मतलब उसमें नमी जो मॉइस्चर होता है वो थोड़ा कम होता है। फिर अर्ध शुष्क होती है, मतलब जो ड्राई लैंड्स होते हैं वो थोड़े से क्वासी ड्राई लैंड्स में कन्वर्ट होते हैं, और फिर ये प्रोसेस और आगे बढ़ता है और टोटली जो फर्टाइल लैंड्स होता है वो ड्राई लैंड में कन्वर्ट हो जाता है। तो desertification refers to the persistent degradation of dry land ecosystem by climatic variation and human activities both. जो जलवायु परिवर्तन वो भी कारक है, पर वो भी कहीं ना कहीं से किससे है, वो भी कहीं ना कहीं से ह्यूमन एक्टिविटीज से ही है, क्योंकि हमारी गतिविधियों ने ही क्लाइमेट को बहुत बुरी तरह से परिवर्तित कर दिया है। अचानक से बारिश हो जाना, अचानक से आप देखेंगे सूखा पड़ जाना, अचानक से कहीं पर इतने ओले पड़ जाना, अचानक से कहीं पे जो बहुत ठंड देश है वहां गर्मी हो जाना, गर्मी के मौसम में बारिश, बारिश के मौसम में ठंडी, ठंडी के मौसम में गर्मी, ये जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है it is also because of human activities. तो क्लाइमेटिक वेरिएशंस एक Desertification का कारण है और ह्यूमन एक्टिविटीज बहुत बड़ा कारण है, बट ये क्लाइमेटिक वेरिएशन के पीछे भी कौन कारक हो सकता है, ह्यूमन एक्टिविटीज। तो Desertification मतलब क्या हुआ, मरुस्थलीकरण का मतलब क्या हुआ कि एक फर्टाइल लैंड धीरे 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 ड्राई लैंड में कन्वर्ट हो रही है। इस कन्वर्जन के प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, Desertification. ठीक है, आगे है कि मरुस्थलीय क्षेत्रों की एक अलग पारिस्थितिकी तंत्र होती है। जो डेजर्ट एरियाज होते हैं उसके इकोसिस्टम अलग होते हैं। आप पता ही है कि जो फर्टाइल लैंड होंगे उनके इकोसिस्टम अलग होंगे, जो ड्राई लैंड होंगे उनके इकोसिस्टम अलग होंगे, जो डेजर्ट एरियाज होंगे उनके इकोसिस्टम अलग होंगे। वहां कुछ विशेष प्रकार के वनस्पति एवं जीव जंतु पाए जाते हैं। भूमि उतनी उर्वर नहीं होती जितनी कि मैदानी भागों की, तथा वर्षा का प्रति वर्षा का प्रतिशत का स्तर भी काफी नीचे होता है। मतलब जो डेजर्ट एरियाज होते हैं वहां पर क्या क्या होता है, एक तो जो लैंड है वो बहुत ज्यादा फर्टाइल नहीं रह जाता है, वाटर लेवल भी नीचे हो जाता है, जो ग्रीनरी होती है वो तो खत्म ही हो जाता है, वेजिटेशंस और जो क्रॉप होते हैं वो भी नहीं रह जाते हैं। वहाँ का वेजिटेशन और वहाँ का क्रॉप बिल्कुल अलग होता है। आप जानते हैं कि जितने कैक्टस टाइप वाले प्लांट होते हैं वो ज़्यादातर डेजर्ट एरियाज में पाए जाते हैं। ऐसी स्थिति में समस्त सामाजिक आर्थिक व्यवस्था विशिष्ट प्रकार की होती है तथा मानवीय क्रियाकलापों एवं जलवायु परिवर्तन के कारण उन क्षेत्रों की भूमि का अवनयन हो रहा है। परिणामतः उन क्षेत्रों की मिट्टी की उर्वरा शक्ति समाप्ति के कगार पे है। क्या बोला जा रहा है कि जो डेजर्ट एरिया हो रहे हैं, जो धीरे धीरे वो एरियाज जो Desertification के प्रोसेस से गुजर रहे हैं, वहां पर क्या क्या चीजें हो रही हैं, वहां पर क्लाइमेट चेंज के कारण और ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण जो लैंड है उसकी जो शक्ति होती है ना, सॉइल की अपनी एक शक्ति होती है, वो शक्ति धीरे धीरे खत्म हो रही है। और फिर सॉरी वेट, सॉरी थोड़ा सा वो चेंज हो गया था, वो शक्ति धीरे धीरे खत्म हो रही है। वहां पर वर्षा का अभाव हो रहा है, मतलब जो रेनफॉल का जो परसेंटेज होता है वो भी धीरे धीरे कम होते जा रहा है, मिट्टी बंजर होती जा रही है और सभी प्रकार के जैव विविधता का नाश होते जा रहा है। मतलब कि जो वो होती है ना हमारे पास जिसको हम कहते हैं बायोडायवर्सिटी, बायोडायवर्सिटी बहुत ज्यादा कमजोर होती जा रही है, ये बात है, ठीक है। बायोडायवर्सिटी मतलब कि एक ही स्थान पर बहुत तरह के बहुत स्पीसीज पाए जाते हैं, उसको बायोडायवर्सिटी कहते हैं। पर अब क्या हो रहा है कि अब बायो मतलब इन सारे इन्वायरमेंटल इश्यूज की वजह से ना आपको स्पीशीज दिन प्रतिदिन कम होते दिखाई देंगे। जितने स्पीशीज होने चाहिए वो स्पीशीज का परसेंटेज बहुत कम होते जा रहा है। इसको कहा जाता है बायोडायवर्सिटी लॉस। इस पे भी मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी Environmental sociology के क्रम में। और इस तरह से जो वीरान होने की प्रक्रिया है, मतलब जो जमीन जो है वो वीरान होते जा रहा है, बंजर होते जा रहा है, इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, Desertification. अब आप बोलेंगे कि मैडम ये जो टॉपिक है इसका सोशियोलॉजी से क्या मतलब? अरे क्यों नहीं मतलब है, ये Environmental sociology का पार्ट है, sociology of environment का पार्ट है कि ऐसे इन्वायरमेंटल, देखिए हम लोग हम लोगों ने बहुत पहले भी वीडियो में देखा है, मैंने बनाया है कि मैन और इन्वायरमेंट का रिलेशनशिप कैसा है, ठीक है। इन्वायरमेंट किस तरह से मैन को इफेक्ट करती है और किस तरह से मैन जो है वो इन्वायरमेंट को इफेक्ट करता है, ये हम लोगों ने पहले भी समझ लिया है। तो sociology of environment में हम क्या पढ़ते हैं कि मैन मतलब इंसानों की जो एक्टिविटीज है वो किस तरह से इन्वायरमेंट को प्रभावित कर रही है और ऐसी कौन सी इन्वायरमेंटल प्रोसेस है, इन्वायरमेंटल वो है प्रक्रिया है, जो पर्यावरणीय जो प्रक्रिया है वो मानव को किस तरह से प्रभावित कर रही है। ये वाइसे वर्षा वाला जो कॉन्सेप्ट है वो हम sociology of environment पढ़ते हैं। और जब भी कोई ऐसे इन्वायरमेंटल इश्यूज होते हैं उससे हमारी सोसाइटी किस तरह से प्रभावित होती है और सोसाइटी का जो एक्शन है वो इन्वायरमेंट को कैसे प्रभावित करता है। जैसे मान लीजिए कि जहां पर Desertification का प्रोसेस हो रहा है, बहुत तेजी से Desertification के प्रोसेस हो रहे हैं, वहां पर डेफिनेटली हम जानते हैं ना कि वहां पर जो सोसाइटी है वो बहुत प्रभावित होगी। क्या होगी कि मान लीजिए कोई जमीन जो है वो बहुत फर्टाइल थी, फर्टाइल होने की वजह से क्या था, एक सोसाइटी का वहां पर एग्जिस्टेंस था, ठीक है, लोग रहते थे, समूह में रहते थे, अपने रेगुलर कामों को करते थे, कृषि करते थे, आर्थिक जो प्रक्रिया है उसमें लगे रहते थे। पर जैसे जैसे कोई ज़मीन जो होती है वो बंजर होने लगती है तो माइग्रेशन का प्रोसेस भी बहुत तेज होता है। क्यों? क्योंकि वहां पर पानी की कमी हो जाएगी, वहां फर्टाइल लैंड नहीं रहेगा, वहां प्रोडक्शन नहीं होगा और वहां पर कोई क्रॉप का प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा, तो लोग रहेंगे कैसे, नहीं रह पाएंगे, तो उससे माइग्रेशन होगा। और माइग्रेशन का सोशल इम्पैक्ट आप जानते हैं कि माइग्रेशन के सोशल इम्पैक्ट बहुत वास्ट होते हैं। इस तरह से कि जब भी कोई कम्युनिटी या कोई ग्रुप जब माइग्रेट करता है तो उस सिर्फ माइग्रेशन सिंपली हम जो दिखता है वह नहीं होता है, उसके डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इम्पैक्ट भी बहुत ज़्यादा पड़ते हैं। तो Desertification का अपना सोशल कॉन्सिक्वेंसेस भी बहुत ज़्यादा है। अब आगे मैं पढ़ाती हूँ कि यूएन एजेंडा 21 डॉक्यूमेंट्स ऑफ द 1992, जिसको हम United Nations Conference on Environment and Development कहते हैं, ने मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया को परिभाषित करते हुए कहा है कि जलवायु परिवर्तन, ठीक है, ध्यान से देखिए, जलवायु परिवर्तन एवं मानवीय मानवीय क्रियाओं के कारण, जो मैंने पहले ही बताया, शुष्क, अर्ध शुष्क तथा सूखे क्षेत्रों के उर्वर भूमि का अवनयन मरुस्थलीकरण है। मतलब कि क्लाइमेटिक फैक्टर की वजह से या फिर जो ह्यूमन एक्टिविटीज है उसकी वजह से जब कोई भूमि धीरे धीरे शुष्क, अर्ध शुष्क और मतलब ड्राई, क्वासी ड्राई या पार्शियली ड्राई होती चली जाती है, इसको हम Desertification कहते हैं। भूमि अवनयन से तात्पर्य, भूमि अवनयन मतलब लैंड डिग्रेडेशन का मतलब क्या होता है? लैंड डिग्रेडेशन मतलब कि मृदा अपरदन, मतलब सॉइल इरोजन हो रहा है। उर्वरा शक्ति में ह्रास, मतलब जो फर्टिलिटी रेशियो था किसी भी लैंड का, वो फर्टिलिटी रेशियो कम होने लगा। भूमि का बंजर होना, मतलब भूमि जो है वो नॉन फर्टाइल होती चली गई। भूमि में लवणीयता का बढ़ना, लवणीयता का बढ़ना मतलब कि सैलिनिटी, जो सॉइल में नमक की मात्रा, सैली सलाइन जो वाटर होते जाता है, सैलिनिटी का बढ़ना। हरे वनाच्छादित क्षेत्रों की कमी, मतलब जो हरे भरे पेड़ होते हैं, मतलब फॉरेस्टेशन जो होता है उसकी कमी होती जाती है। इन सब का इम्पैक्ट आप जानेंगे क्या होगा कि कृषि उत्पादकता में गिरावट, हमारा जो प्रोडक्शन है उसका परसेंटेज कम होता जाता है, बायोडाइवर्सिटी का लॉस होता जाता है। ये सारे सारे का इफेक्ट पड़ता है Desertification प्रोसेस में। मेरे ख्याल से अब आप Desertification प्रोसेस अच्छे से समझ गए होंगे। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ आते हैं। इसमें हमें देखना है कि वर्तमान स्थिति भारत के संदर्भ में, कि भारत के संदर्भ में Desertification की वर्तमान स्थिति क्या है, ठीक है।
मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी कि भारत में भूक्षरण का दायरा, मतलब जो Desertification हो रहा है, 96.40 मिलियन हेक्टेयर है, जो कुल भौगोलिक क्षेत्र का 29.30% है। सर ठोक लीजिए कि हमारा जितना भी लैंड है उसका लगभग 30% जो भूमि है वो इस प्रक्रिया से गुजर रही है। ओ my God, हम सिर्फ राजस्थान के एरिया को सोचते थे कि वही डेजर्ट है, है ना, यही सोचते थे ना, पर ऐसा नहीं है। कितनी सारी भूमि ऐसे प्रोसेस से गुजर रही है। 70% भौगोलिक क्षेत्र, 70% भौगोलिक क्षेत्र शुष्क भूमि के रूप में है, जिसमें से 30% भूमि भूक्षरण की प्रक्रिया में तथा 25% भूमि मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया में। देखो क्या कहा जा रहा है कि जो 70% हमारा भौगोलिक क्षेत्र है उसमें, उसमें से 30% भूमि जो है वो भूक्षरण की प्रक्रिया में, मतलब लैंड डिग्रेडेशन हो रहा है। लैंड डिग्रेडेशन के चैलेंजेस मैंने पीछे ही बताए, और 25% तो पूरी तरह से Desertification के प्रोसेस में आ गई है। मतलब land degradation is the first step and उसका जो फाइनल रूप होगा वो Desertification होगा। इस तरह से आप स्टेप में आगे समझ सकते हैं। विज्ञान और पर्यावरण केंद्र centre for science and environment CSE की एक रिपोर्ट के अनुसार 2003 से 5 और 2011 से 13 के बीच में 18.7 लाख हेक्टेयर भूमि का मरुस्थलीकरण हुआ है। कितना चिंता का विषय है और हम समझते नहीं हैं, है ना, समझते नहीं है। आगे बढ़ते हैं, माथा चकरा जाता है ये सारे जब डेटाज हम देखते हैं। अहमदाबाद स्थित इसरो का अंतरिक्ष अनु अनुप्रयोग केंद्र स्पेस एप्लीकेशन सेंटर, जिसको हम एसएसी कहते हैं, द्वारा geographical information system GIS system, आप जानते हैं जीआईएस सिस्टम, माहौल में भारतीय सुदूर संवेदन उपग्रहों के डाटा का उपयोग करते हुए, मतलब जीआईएस टेक्निक्स का यूज करते हुए स्पेस एप्लीकेशन सेंटर ने आ, क्या पता किया है कि भारत में मरुस्थलीकरण की सूची तैयार की गई है तथा इसकी निगरानी भी की जा रही है। वर्ष 2016 में जारी इस एटलस के अनुसार वर्ष 2011 से 13 में भारत में 96.40 मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र भूमि भू अवनति, ठीक है, के दौर से गुजर रहा है, जो कि भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का 29.32% है। मतलब जो स्पेस जो मैंने यहां पर आपको बताया, आ, आ, ये space application centre, space application centre ने जीआईएस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए ये डाटा निकाला है कि इतना परसेंट जो है हमारा भूमि Desertification के प्रोसेस से गुजर रहा है। वर्ष 2003-5 में भू अवनति की दशा में 94.53 लाख हेक्टेयर था, 28.76% था। कुल भौगोलिक क्षेत्र का 23.9% डिग्रेडेड लैंड टू 2011 से 13 के बीच में कहाँ कहाँ था, मैं आपको बता दे रही हूँ कि जो ये डिग्रेडेड लैंड, लैंड डिग्रेडेशन का प्रोसेस जो हमें दिखा है वो सबसे ज्यादा कहाँ दिखा है? राजस्थान, महाराष्ट्र, ये राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात, जम्मू कश्मीर, कर्नाटक, झारखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और तेलंगाना में पाया गया है। इस एटलस से एक और बात जो उभर कर सामने आई है वह यह है कि झारखंड, राजस्थान, दिल्ली, गुजरात व गोवा में 50% से अधिक भूमि मरुस्थलीकरण या अवनति मतलब लैंड डिग्रेडेशन के तहत पाई गई। वहीं केरल, असम, मिजोरम, हरियाणा, बिहार, उत्तर प्रदेश, पंजाब व अरुणाचल प्रदेश में 10% से कम भूमि ऐसी पाई गई। ठीक है, मतलब झारखंड, राजस्थान, दिल्ली, गुजरात, गोवा ये ज्यादा प्रभावित दिख रहे हैं। मरुस्थलीकरण या भू अवनति की सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रक्रिया जल अपरदन। अब आप सोचेंगे कि मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया में क्या-क्या चीजें आती हैं। ठीक है, मैं पहले आपको इधर समझा दे रही हूँ, फिर इधर आऊंगी। देखिए, मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया में मतलब Desertification के प्रोसेस में क्या-क्या चीज शामिल है। जल अपरदन मतलब जो वाटर डिप्लीशन होता है वो, वनस्पति अवनति मतलब जो फॉरेस्ट है उनका कटिंग होना, डिफॉरेस्टेशन, ठीक है, पवन अपरदन मतलब विंड इरोजन, और खारापन, पानी में सैलिनिटी का बढ़ना, साथ में जल जमाव, मास मूवमेंट और बंजर भूमि का धीरे-धीरे होना, ये सारी चीजें मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया में आती हैं। तो अब आप समझ जाएंगे ना कि Desertification में क्या-क्या चीज आती है। मतलब वाटर का लेवल कम होते जाना, अंडरग्राउंड वाटर लेवल जो है उसका कम होना, वो भी मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया में है। डिफॉरेस्टेशन होना, वो भी Desertification के प्रोसेस में है। विंड इरोजन भी Desertification के प्रोसेस में है। वाटर का सैलाइन होना भी Desertification के प्रोसेस में है। मास मूवमेंट जो मैंने बताया था वो भी Desertification के प्रोसेस में है। वाटर का कहीं पर इकट्ठा होना, जल जमाव की स्थिति आना, वो भी Desertification के प्रोसेस में है। और इतने देर से रटी रही हूं कि फर्टाइल लैंड का नॉन फर्टाइल होना, बंजर होते जाना, वो तो Desertification के प्रोसेस में है ही है। तो ये सारी चीजें Desertification के प्रोसेस में। अब मैं ये पॉइंट आपको बताऊंगी कि जो 2011 से 13 के बीच में जो डाटा देखा गया है इसके थ्रू जो आगे आपको मैंने बताया था इधर स्पेस एप्लीकेशन सेंटर के थ्रू, उसमें देखा गया है कि सबसे ज्यादा जो मतलब Desertification के अलग-अलग जो प्रोसेस हैं उसमें सबसे ज्यादा जल अपरदन मतलब वाटर डिप्लीशन का सबसे बड़ा कारण है। तो जब भी हम अलग से वाटर डिप्लीशन भी पढ़ेंगे तो भी हम ये फैक्टर देखेंगे, Desertification में देखेंगे तो भी वाटर डिप्लीशन का फैक्टर देखेंगे कि वाटर डिप्लीशन सबसे बड़ा रोल है। आप देखिए कई जगहों पे पानी का लेवल गिरते चला जा रहा है, गिरते चला जा रहा है। अब तीन तीन सौ फीट की मतलब फीट नीचे जा करके हमें बोरिंग कराना पड़ रहा है। अब पचास फीट और सौ फीट पे पानी मिल नहीं रहा है और जहां मिल रहा है वहां पर पानी में क्लोरीन की मात्रा, फ्लोरीन की मात्रा, ये सब बहुत ज़्यादा है, जिससे कि अन्य स्किन डिजीजेस और बाकी डिजीजेस हो रहे हैं। अब चार्ट में हम देखते हैं जो स्पेस जो एजेंसी के थ्रू एक वो एटलस ड्रॉ किया गया, उसमें देखा गया है कि भारत में भू अवनति और मरुस्थलीकरण 2011 से 13 के बीच में सबसे ज्यादा जल अपरदन से मिला है। कितना, अगर परसेंटेज में देखा जाए तो 10.98% हमें जल अपरदन से देखा गया, देखने को मिलता है। उसी तरह वनस्पति अवनति मतलब जो डिफॉरेस्टेशन का होना वो सेकंड नंबर पे है 8.91%। फिर विंड इरोजन 5.55% और खारापन होना 1.12%। तो एसएपी द्वारा अवनति की प्रक्रियाओं में उपयुक्त प्रक्रियाओं के अलावा जल जमाव, मास मूवमेंट, मानव जनित कारकों, बंजर बस्ती इत्यादि को भी शामिल किया गया है। तो आपने भारत की स्थिति देख ली कि भारत की स्थिति वाटर डिप्लीशन में क्या है। ये पूरा मैंने भारत के संदर्भ में ये सारी चीजें बताई हैं, डेटा जो 2013 तक का ऐसे दिखा है मुझे। अब हम देखते हैं कि Desertification के कॉजेस क्या हैं, ठीक है, मरुस्थलीकरण के कारण क्या है। तो मरुस्थलीकरण एक बहुकारकीय प्रक्रिया मतलब मल्टी कॉजल जो होता है प्रोसेस, ये वो है, मतलब कि कई वजहों से Desertification का प्रोसेस बढ़ रहा है हमारे यहाँ। क्या क्या कारण है, अब वन बाय वन मैं पढ़ती हूँ। सबसे पहला तो जनसंख्या में वृद्धि, rise in population, this is one of the major problem of all problems, है ना, major cause of all problems. जो भी समस्याएं हैं आज भारत में हम देख रहे हैं, वैसे तो Desertification का प्रोसेस पूरे ग्लोबल लेवल पे देखने को मिल रहा है। मैं अगले वीडियो में ग्लोबल चार्ट, चार्ट भी एक मेंशन करने की कोशिश करूंगी कि वर्ल्ड वाइड क्या स्थिति है, पर इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में तो rise in population is one of the major cause of desertification. Okay, तो संसार की बढ़ती हुई जनसंख्या तथा इसके परिणाम स्वरूप प्राकृतिक संसाधनों का अंधाधुंध शोषण प्रकृति की पारिस्थितिकी बदलने में महत्वपूर्ण रही है। एशिया, लैटिन अमेरिका, अफ्रीका, अफ्रीकी शुष्क क्षेत्रों की जीवन यापन की परिस्थितियां काफी कठिन रही हैं। इन क्षेत्रों की उत्पादकता की अपनी सीमा है। बढ़ती हुई जनसंख्या के कारण अधिक मात्रा में भोजन और आवास की आवश्यकता महसूस हुई। पेट भरने के लिए लोगों ने उपलब्ध प्राकृतिक संसाधनों यथा वन, पानी आदि का विनाश किया, जिसके फलस्वरूप पर्यावरण असंतुलन बढ़ा तथा वर्षा कम होने लगी, जिसमें शुष्कता और बढ़ गई। इसके परिणाम स्वरूप अब वीरान होने के कगार पे है। अगर भारत के ऐतिहासिक जनसंख्या वृद्धि पर डेटा पर प्रकाश डाले तो उपयुक्त वक्तव्य की स्पष्टता दिखेगी। मैंने क्या यहाँ पर बोला कि जैसे जैसे हमारा पॉपुलेशन बढ़ा, पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से हमारे रिसोर्सेस कम होने लगे। पहले क्या था कि रिसोर्सेज ज़्यादा थे, पॉपुलेशन कम था। फिर क्या हुआ, जितने रिसोर्स उतना पॉपुलेशन। धीरे धीरे क्या हुआ कि रिसोर्सेज उतने ही रह गए और पॉपुलेशन बढ़ गया। पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से और रिसोर्सेज उतने घटे घटे रहने की वजह से या उतने ही रहने की वजह से अब हम बहुत तेजी से अपने नेचर को एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिए और नेचर के एक्सप्लॉइट करने की वजह से हमारा जो नेचर का और बैलेंस था वो एकदम डिसबैलेंस हो गया। और इस तरह से इन्वायरमेंटल डिसबैलेंस या इन्वायरमेंटल इक्विलिब्रियम जो है उसका कंसेप्ट धीरे धीरे बिगड़ते चला गया और धीरे धीरे हमारे जो लैंड है वो शुष्क होती चली गई, क्योंकि बैलेंस बिगड़ा, मतलब जो इन्वायरमेंटल इक्विलिब्रियम है वो डिसबैलेंस होने लगा। अब मैं आपको एक डेटा के थ्रू समझाती हूँ। ये देखिए पूरा मैंने दिया है, कोशिश किया है, मतलब हर साल साल का तो मैं नहीं दे पाई हूँ, पर मैंने देखा है कि 2022 जो रिसेंट वर्ष है उसमें विकास दर कितनी थी, फिर 21 में कितना जनसंख्या विकास दर जो है आप देखिए तो इधर जनसंख्या 1991 के दौर में कितनी तेजी से बढ़ी है, 2.06% थी। अब जा करके हमने इधर लगभग 2020, 21, 22 में थोड़ा सा पॉपुलेशन ग्रोथ पे कंट्रोल किया, अदरवाइज हमारी पॉपुलेशन बहुत तेजी से रेज होती चली गई। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा कंट्रोल हुआ है पर नीचे तो पूरा रेज ही दिख रहा है। तो इसकी वजह से आप देख सकते हैं कि पॉपुलेशन का इतना तेजी से ग्रोथ हुआ तो नेचुरली है ना कि हमारे जो रिसोर्सेज होंगे वो कम होते चले जाएंगे और इस रिसोर्सेज के कम होने की वजह से जो डिसबैलेंस है वो खत्म होता चले जाएगा, मतलब डिसबैलेंस बढ़ता चला जाएगा।
सेकंड, पहला मैंने बताया कॉजेज में, what are the causes of desertification, तो राइज इन पॉपुलेशन। दूसरा है क्लाइमेट चेंज। मैं बार बार शुरू से यही रट रही हूँ कि और क्लाइमेट चेंज भी किस वजह से हो रहा है, इन्वायरमेंटल एक्टिविटी से, जैसे कि उद्योगों द्वारा जो इंडस्ट्रीज है उसके द्वारा हानिकारक पदार्थ निकाले जा रहे हैं। आप आप इधर यूपी जोन में देख लीजिए तो कानपुर वगैरह है, वहां पर तो भयानक भयानक कारखाने हैं और उससे हर दिन पता नहीं कितने गैस उत्सर्जित हुए हैं, ठीक है, ग्रीन हाउस गैस जिसको हम कहते हैं, या ग्लोबल, और उससे ग्लोबल वार्मिंग जो हो रही है, सीएफसी मतलब ये क्लाइमेट का जो जो टेम्परेचर है वर्ल्ड का वो बहुत तेज़ी से बढ़ते जा रहा है। और इन सभी के परिणाम स्वरूप क्या हो रहा है कि वर्षा की मात्रा धीरे धीरे घटती जा रही है और चूंकि रेनफॉल का परसेंटेज कम हो रहा है तो नेचुरली है कि जो वो कहते हैं अंडरग्राउंड वाटर लेवल वो कम होते जा रहा है। तो सारी चीज़ें एक पे एक डिपेंड है ना, तो एक में दिक्कत आएगी तो वो सारे सारे को ही प्रभावित करेगा। तीसरा कारण वन विनाश है, डिफॉरेस्टेशन है, बहुत ज़्यादा वनों की कटाई हो रही है। इसको भी जब मैं वाटर डिप्लीशन पढ़ाऊंगी तो मैं डिफॉरेस्टेशन का परसेंटेज आपको ज़रूर दिखाऊंगी कि किस तरह से डिफॉरेस्टेशन मतलब किस तरह से वनों की कटाई जो है, जो घने जंगल होते थे, घने जंगल का प्रतिशत तो बहुत कम हो गया है, ठीक है। जैसे विभिन्न प्राकृतिक आपदाओं एवं मानव द्वारा वन कटाई के कारण जहां एक ओर वर्षा की मात्रा निरंतर कम होती जा रही है, वहीं दूसरी ओर वर्षा के पानी को थामने वाले वृक्षों के अभाव के कारण वर्षा के जल का भूमिगत जल में संरक्षित होने की दर काफी घटती जा रही है। अब चूंकि पेड़ है ही नहीं, पेड़ क्या करता था कि वो पानी को कैप्चर करता था, पकड़ने की कोशिश करता था। जब रेनफॉल होता था तो वो पानी को होल्ड करने की कोशिश करता था और होल्ड करने की वजह से वो पानी रिस रिस करके अंदर चला जाता था और हमारा वाटर लेवल मेंटेन रहता था। पर अब ये पेड़ ही नहीं, पानी बरसा, पूरा पानी बह करके इधर चला गया। अब पानी बह के चला गया तो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो है, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी हमारी खत्म ही होती गई, जिससे कि वाटर डिप्लीशन का एक बड़ा फैक्टर हमारे सामने दिखाई दिया। नेक्स्ट कॉज ओवर ग्रेजिंग है, जो अतिचारण हम कहते हैं कि विश्व के पशुपालन क्षेत्र ही मरुस्थलीकरण की समस्या को बढ़ाने, ये भी ध्यान रखिएगा कि जो पशुपालन क्षेत्र है, मतलब ऐसे एरिया जहां पर एनिमल्स ग्रेज करते हैं, ठीक है, आ, मतलब वो चार चारा जहां से खाते हैं, इस कारण से पशुओं की बढ़ती जनसंख्या ने चारागाहों एवं वन क्षेत्रों में बहुत अधिक चराई होती थी होती है तथा ये निम्न क्षेत्र नग्न हो जाते हैं। मतलब कि मैं यहाँ पर हिंदी लिखी हूँ शुद्ध, यहाँ पर क्या है कि बहुत ज़्यादा ग्रेजिंग की वजह से जो एरिया है वहाँ पर जो छोटे छोटे पेड़ पौधे रहते थे वो समाप्त होते चले जा रहे हैं और इससे भी जो भूमि है उसकी उर्वरा शक्ति कहीं ना कहीं से ख़त्म होती जा रही है। तो इसको आप आगे पूरा रीड कर लीजिएगा, मैं एक्सप्लेन बस कर रही हूँ। नेक्स्ट जो कॉज है वो है खनन, जिसको कहते हैं माइनिंग। आप जानते हैं ये पूरी पूरी तरह से ह्यूमन एक्टिविटीज है कि खनन की गतिविधियों से भी वनस्पति आवरण समाप्त होता जाता है। जो फॉरेस्ट एरिया है, फॉरेस्ट कवर एरिया, वो धीरे धीरे खत्म हो रहा है और भूमि के बड़े क्षेत्र जो हैं वो खाली होते जा रहे हैं और इस तरह से Desertification का, का जो प्रोसेस है वो बढ़ते जा रहा है। नेक्स्ट, कृषि के गलत तरीकों का उपयोग। अब इसमें तो कहा जाता है जो ग्रीन रेवोल्यूशन है उस पर सबसे बड़ा आरोप यही लगता है कि ग्रीन रेवोल्यूशन तो आया। जब मैंने ग्रीन रेवोल्यूशन का वीडियो बनाया था तो उसमें मैंने इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन के कंसेप्ट को डाला था कि जब भी ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ तो इन्वायरमेंट डिग्रेड किया। क्यों? क्योंकि उसमें इतना अधिक केमिकल्स का यूज था, इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स, इन सब का इतना ज़्यादा यूज हुआ कि मतलब हमारे क्रॉप प्रोडक्शन तो बहुत तेज़ी से बढ़े, जो रेशियो था प्रोडक्शन का वो तो बहुत तेज़ी से बढ़ा, पर हमने खाया क्या? हमने जहर खाया, ठीक है। वो छिड़काव जो हुआ इंसेक्टिसाइड्स और पेस्टिसाइड्स का, उससे वो सब हमारे बॉडी में गए। और आप देख रहे होंगे कि अगर हम कैंसर जैसे डिजीज़ को देखें तो कैंसर जैसे डिजीज़, स्किन डिजीज़ का नए नए तरीके की बीमारियां जिनको हम जानते नहीं थे वो सब नए नए, जैसे जैसे इस समय कोविड जो वायरस है, कोरोना वायरस, वो कैसे म्यूटेंट करते जा रहा है ना बहुत तेजी से, उसी तरह से बीमारियां भी अलग-अलग म्यूटेंट करके सामने आई, कई तरह की बीमारियां आई। It is all because of intake of these harmful insecticides and pesticides. तो इतना जो हम लोग uh, कीटनाशकों का प्रयोग करें, मिट्टी हमारी विषैली होती गई, हमारा सॉइल जो है वो एकदम से ख़त्म होते गया, तो ये सब कारक हैं। सेवन है भूमिगत जल में कमी, ठीक है। आपको कई देर देर से मैं समझा रही हूँ कि जो अंडरग्राउंड वाटर लेवल है उसमें कमी आना, इसे आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कॉज क्या है, वायु अपरदन एवं जल अपरदन, मतलब जो सॉइल इरोजन और विंड इरोजन और वाटर इरोजन जैसी चीजें हैं वो एक कारक है कि वायु अपरदन के कारण एक तरफ उर्वरा मिट्टी का कटाव होता है और दूसरी ओर बालू के कणों का उर्वर भूमि से निक्षेपण के कारण उर्वर भूमि नीचे दब जाती है। मतलब क्या हो रहा है कि जो विंड इरोजन और सॉइल इरोजन जैसी चीजें हो रही हैं वो हमारे फर्टाइल लैंड के ऊपर पूरा बालू का कवर करते जा रहा है, जिससे कि Desertification का प्रोसेस बढ़ रहा है, ठीक है।
नेक्स्ट है औद्योगिक कचरा, इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है ये भी एक कॉज है Desertification का, कि हाल के वर्षों में औद्योगिक कचरा के बढ़ते प्रतिशत के कारण भूमि प्रदूषण की घटनाएं बढ़ गई हैं तथा साथ ही प्रदूषित जल से सिंचाई के कारण भूमि में लवणीयता भी बढ़ रही है, जिससे भूमि का अपकर्षण जारी है। और लास्ट मैंने यहाँ पर दिया है सूखा और अकाल। वैश्विक गर्मी और जलवायु परिवर्तन के कारण विश्व के विभिन्न भागों में भीषण सूखा और अकाल की विकराल समस्या उत्पन्न हो रही है। यह समस्या मरुस्थलीकरण को बढ़ा रही है। जो सूखा और अकाल की स्थिति हो रही है वो भी कहीं ना कहीं से रिस्पॉन्सिबल है Desertification के प्रोसेस में। मैंने भारत, एक डेटा दिया है कि भारत में सात प्रमुख सूखे का काल देखा गया है। कौन कौन सा है? 1876 से 1882 का दौर, 1895 से 1900, 1908 टू 1924, 1937 से 1945, 1982 टू 1990, 1997 टू 2004 और 2011 टू 2015। ये सात हम लोगों ने सूखे का काल देखा है। और 1870 से 2016 के बीच में जो छह प्रमुख अकाल हुए उसमें से पांच प्रमुख अकालों का कारण क्या था? यही मिट्टी की नमी का कम होते जाना, ठीक है, Desertification प्रोसेस। तो इसीलिए लास्ट में मैंने ये डेटा दिया है। तो देखे आपने पढ़ा कि कितनी गंभीर समस्या है Desertification की और कौन-कौन से कारण है इस प्रोसेस के पीछे, तो आपने ये पूरा समझा। और अब अगले वीडियो में हम ये पढ़ेंगे कि क्या स्टेप्स लिया जा रहा है कि हम इस प्रोसेस पे कंट्रोल कर सके। समाप्त तो नहीं कर पाएंगे इतनी जल्दी, पर डेफिनेटली हम कंट्रोल कर सके। तो इंडिया का इनिशिएटिव क्या-क्या है, वर्ल्ड में क्या-क्या इनिशिएटिव लिए गए हैं, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि ऑलरेडी, क्योंकि वीडियो ऑलमोस्ट 36 मिनट्स के हो गए हैं, क्योंकि एक्सप्लेनेशन इज मस्ट मस्ट, तो एक्सप्लेनेशन ज़रूरी है, इस वजह से चीज़ें रुकती हैं। आप सभी को मेरा नमस्कार, खूब अच्छे से पढ़ते।